So hello guys, indianfootball का एक और नए एपिसोड के अंदर आप सभी का स्वागत है। और आज इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं हीरो indian super league का अपकमिंग सीजन से रिलेटेड कुछ नए और ह्यूज ट्रांसफर अपडेट के बारे में। तो आज गाइस सबसे पहले हम लोग एटीके मोहन बागान से ही शुरुआत कर लेते हैं। तो एटीके मोहन बागान ने भाई यहाँ पर उनका ऑस्ट्रेलियन स्ट्राइकर डेविड विलियम्स और Indian left winger Michael Susairaj, इन दोनों ही प्लेयर के साथ ऑफिशियली पार्टवेज हो चुका है। एंड गाइस यहाँ पर अब डेविड विलियम्स वो upcoming Hero indian super league season के लिए ज्वाइन करने वाले हैं Mumbai City FC के साथ, और माइकल सुसाइराज वो ऑलरेडी ऑफिशियली Odisha fc के साथ ज्वाइन कर चुका है। तो माइकल सुसाइराज गाइस अब अपकमिंग सीजन के अंदर हमें Odisha fc की तरफ से खेलते हुए नजर आएंगे। नेक्स्ट अगर गाइस एटीके मोहन बागान से जुड़ी हुई एक transfernews के बारे में बात किया जाए तो एटीके मोहन बागान यहाँ पे अपकमिंग सीजन के लिए इंटरेस्ट दिखाया है 32 years old Serbian striker Aleksandar Prijovic के ऊपर। तो अलेक्जेंडर प्रिजोविच का एक ऐसा खिलाड़ी जिन्होंने स्विट्जरलैंड और इटली का यूथ लेवल से अपना क्लब करियर का शुरुआत किया था। उसके बाद इंग्लैंड के अंदर इन्होंने योवेल टाउन, डार्बी काउंटी और नॉर्थहैम्पटन फुटबॉल क्लब जैसे टीमों की तरफ से खेला है। इसके अलावा elite Syrian, Switzerland first tier और टर्की सुपर लीग के अंदर भी इन्होंने मल्टीपल क्लबों को रिप्रेजेंट कर चुका है। इसके अलावा Polish league, Greece super league और सऊदी प्रो लीग के अंदर भी इन्होंने खेला है। और करंटली गाइस ऑस्ट्रेलियन ए लीग के अंदर इन्होंने वेस्टर्न यूनाइटेड फुटबॉल क्लब की तरफ से 27 मैचेस के अंदर 6 असिस्ट और 13 गोल भी स्कोर किया है। एंड गाइस अगर इनका इंटरनेशनल करियर देखा जाए तो इंटरनेशनल करियर के अंदर भी इन्होंने सर्बियन अंडर 17, अंडर 18 और अंडर 19 टीम के अलावा सर्बियन सीनियर नेशनल टीम की तरफ से भी 13 मैचेस खेला है। तो ये गाइस काफी बेहतर एक स्ट्राइकर है। यूरोपियन टॉप टायर लीग के साथ साथ एशिया के अंदर भी ऑस्ट्रेलियन ए लीग और सऊदी प्रो लीग जैसे बड़े मंच पर खेलने का एक्सपीरियंस लेकर आते हैं। एंड ऑल्सो इंटरनेशनल एक्सपीरियंस भी इनके पास मौजूद है। और एटीके मोहन बागान के लिए गाइस ये एक अच्छा साइनिंग साबित हो सकते हैं। नेक्स्ट अगर बात किया जाए भाई केरला ब्लास्टर्स fc के बारे में तो केरला ब्लास्टर्स fc ने भाई यहाँ पर उनका एक्सपीरियंस गोलकीपर करणजीत सिंह के साथ जो अपना कॉन्ट्रैक्ट है उसे और भी एक साल के लिए एक्सटेंड कर लिया है और अब 2023 तक करणजीत सिंह केरला ब्लास्टर्स fc के साथ ही कंटिन्यू करने वाले हैं। एंड गाइस यहाँ पर इसके अलावा जो इनका स्पेनिश स्ट्राइकर है अल्वारो वास्केस, उनके साथ केरला ब्लास्टर्स fc यहाँ पर ऑफिशियली पार्टवेज हो चुका है और अब Alvaro Vazquez upcoming Hero indian super league season के लिए ज्वाइन करने वाले हैं FC गोवा के साथ। एंड गाइस यहाँ पर अगर FC गोवा के बारे में ही बात किया जाए तो FC गोवा उनका सीनियर टीम में से 4 फॉरेनर्स और 2 इंडियन प्लेयरों के साथ ऑफिशियली पार्टवेज हो चुका है। और वो प्लेयर है भाई आइवान गोंजालेस जो ऑलरेडी ईस्ट बंगाल के साथ एक प्री कॉन्ट्रैक्ट साइनिंग कर चुका है। उसके बाद एल्बर्टो नोगुएरा, इनके बारे में आगे जाकर मैं आपको बताने वाला हूँ। तीसरा खिलाड़ी है Alexander Romario Jesuraj, Dylan Fox, Airam Cabrera और डोमेस्टिक प्लेयर क्रिस्टी डेविस। तो इन सभी प्लेयरों के साथ भाई FC गोवा का कॉन्ट्रैक्ट 31 मई 2022 तक का ही था जो ऑलरेडी एक्सपायर हो चुका है और इन सभी प्लेयरों की जगह अब FC गोवा का टीम में नए फॉरेनर्स आने वाले हैं। एंड गाइस यहाँ पर FC गोवा उनका रिजर्व टीम में से एक डेवलपमेंटल प्लेयर को उनका सीनियर टीम के लिए प्रमोट कर दिया है और वो प्लेयर है guys 19 years old Indian attacker Jovial Dias.
इन्होंने गाइस इस बार रियल फाउंडेशन डेवलपमेंटल लीग के अंदर बहुत ही जबरदस्त परफॉर्मेंस करके दिखाया है। छह मैचेस उन्होंने खेला है, जिनमें से चार गोल भी स्कोर किया है। और इनके इसी एग्रेसिव परफॉर्मेंस के चलते गाइस FC गोवा ने उनको यहाँ पर अपने सीनियर टीम के लिए प्रमोट कर दिया है। नेक्स्ट अगर chennaiyin fc के बारे में बात किया जाएगा तो chennaiyin fc ने यहाँ पर upcoming Hero Indian Super League season के लिए राजस्थान यूनाइटेड फुटबॉल क्लब से 24 years old Indian defender Gurmukh Singh, Kerala Blasters FC का 22 years old Indian winger Vincy Barretto, Bengal Santosh trophy team का कैप्टन और 24 years old Indian left back Manotosh Chakladar, इन तीनों ही प्लेयर को गाइस साइनिंग कर लिया है। उसके बाद गाइस बात कर लेते हैं नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड fc के बारे में। तो नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड fc ने गाइस यहाँ पर उनका 24 years old young Indian left back Prabhat Lakra के साथ उनका जो कॉन्ट्रैक्ट है उसे और भी एक साल के लिए एक्सटेंड कर लिया है। और अब Prabhat Lakra North East United FC के लिए भाई लॉन्गेस्ट सर्विंग प्लेयर बन चुका है। तो प्रभात लाकड़ा यहाँ पर अब हमें अपकमिंग सीजन के अंदर भी नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड fc की तरफ से ही खेलते हुए नजर आएंगे। उसके बाद अगर बात किया जाए इनका स्टार फॉरवर्ड वीपी सुहेर के बारे में, जो ऑलरेडी इनके मैनेजमेंट को कह दिया है कि वो नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड fc छोड़ना चाहते हैं। एंड गाइस यहाँ पर अब अपकमिंग सीजन के लिए इनको टोटल तीन isl क्लब चेस कर रहा है, including his home Kerala Blasters FC. उसके बाद गाइस अगर बात किया जाए ईस्ट बंगाल फुटबॉल क्लब के बारे में, तो ईस्ट बंगाल फुटबॉल क्लब का गाइस यहाँ पर न्यू स्पॉन्सर होने वाला है इमामी ग्रुप, जो कि एक कोलकाता बेस्ड क्लब है और इसके बारे में मैं आप सबको ऑलरेडी बता चुका हूँ। लेकिन गाइस अकॉर्डिंग टू सोर्सेस यहाँ पर इमामी ग्रुप सिर्फ isl के अंदर ही ईस्ट बंगाल को स्पॉन्सर करने वाले हैं। एंड गाइस यहाँ पर Premier League club Manchester United के साथ इनका जो पार्टनरशिप के बारे में रूमर्स निकल कर आए थे, उसके बारे में यहाँ पर एक न्यूज़ चैनल के जरिए ये रिवील किया गया है कि मैनचेस्टर यूनाइटेड ने खुद ये बताया है कि यहाँ पर जो isl क्लब ईस्ट बंगाल के साथ उनका पार्टनरशिप का रूमर्स चल रहा है उसका कोई भी आधार नहीं है। उसके बाद अगर बात किया जाएगा इस Mumbai City FC के बारे में, तो Mumbai City FC total six player Mohammad Rakip, Igor Angulo, Diego Mauricio, goalkeeper Vikram Singh, Cassio Gabriel और ब्रैडन इनमैन, इन सारे ही प्लेयरों के साथ ऑफिशियली पावराइज हो चुका है। और ऑलरेडी गाइस इन्होंने इगोर एंगुलो का रिप्लेसमेंट और अपना एशियन कोटा के तौर पर डेविड विलियम्स को साइनिंग कर लिया है। एंड गाइस इसके अलावा कैसियो गैब्रियल को जो इन्होंने रिलीज कर दिया है, उनका रिप्लेसमेंट के तौर पर इन्होंने साइनिंग कर लिया है FC गोवा का 32 years old Spanish attacking midfielder Alberto Noguera को। तो FC गोवा के साथ गाइस एल्बर्टो नोगुरा का कॉन्ट्रैक्ट 31 मई 2022 में ही एक्सपायर्ड हो चुका था और यहाँ पर अब Mumbai City FC as a free agent के तौर पर एल्बर्टो नोगुरा को upcoming Hero Indian Super League season के लिए अपनी टीम में साइनिंग करने वाले हैं। तो एल्बर्टो नोगुरा गाइस यहाँ पर अब अपकमिंग सीजन से हमें Mumbai City FC की तरफ से खेलते हुए नजर आएंगे। उसके बाद गाइस अगर Odisha fc के बारे में बात किया जाए तो Odisha fc ने यहाँ पर अपकमिंग सीजन के लिए दो नए साइनिंग को ऑफिशियली अनाउंसमेंट कर दिया है, जिनमें से पहला साइनिंग है एटीके मोहन बागान का 27 years old Indian left winger Michael Susairaj और दूसरा प्लेयर है भाई जमशेदपुर fc का यंग इंडियन डिफेंडर नरेंद्र गहलोत। तो ये दोनों ही प्लेयर गाइस अपकमिंग सीजन के अंदर अब हमें Odisha fc की तरफ से खेलते हुए नजर आएंगे।
तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को एक छोटा सा लाइक जरूर कर देना। कोई भी जानकारी के बारे में अगर आपके दिमाग में कुछ भी कंफ्यूजन है तो मुझे नीचे कमेंट करके जरूर पूछना, मैं आपको आंसर देने का कोशिश करूंगा। और अगर आप इंडियन फुटबॉल के साथ जुड़े रहना चाहते हो तो चैनल को कर लेना सब्सक्राइब, साथ में नोटिफिकेशन बेल को ऑन, ताकि आगे जाकर भी इंडियन फुटबॉल से रिलेटेड हर एक इंपॉर्टेंट जानकारी रेगुलरली आपको हमारे इस चैनल पर जानने को मिलता रहे। तो फिर मिलेंगे अगले एक नए और इंटरेस्टिंग फुटबॉल एपिसोड के साथ, और तब तक के लिए take care and bye bye.